मेरे प्यारे देश वालचियों, बंगला देश में जो कुछ भी हुआ है उसको लेकर पड़ोसी देश के नाते चिंता होना मैं इसको समझ सकता हूँ मैं आशा करता हूँ कि वहाँ पर हाला जल्द ही सामान्य होंगे खास करके 140 करोड देश वाज़ों की जिनता कि वहाँ हिंदू, वहाँ के अलपसंख्यक, उस समुधाय की सुरक्षा सुनिस्चित हो बारद हमेशा चाहता है कि हमारे पड़ोसी देश सूख और शांती के मार्क पर चले शांती के प्रति हमारा कमिट्मेंट है, हमारे संसकार है, हमाने वाले दिनों में, बंगला देश के विकास यात्रा में हमेशा हमारा सुबचिंतन ही रहेगा, क्योंकि हम मानवजाद की भलाई सोचने वाले लोग हैं मेरे पहरे देश वासियों, हमारे समिधान को 75 वर्ष हो रहे हैं भारत के समिधान के 75 वर्ष की यात्रा, देश को एक बनाना, देश को स्रेश्ट बनाने में बहुत बड़ी भूमी का रही है भारत के लोक तंत्र को मजबूती देने में, हमारे देश के समिधान की बहुत बड़ी भूमी का रही है हमारे देश के दलीत, पिडीत, सोचित, बन्चीत को सुरक्षा देने का बहुत बड़ा काम, हमारे समिधान ने किया है अब जब समिधान के 75 वर्स हम मनाने जा रहे हैं तब हम देश वाजियों ने समिधान में निर्देश्ट कर्तवे के भाव पर बल देना बहुत जरूरी है और जब मैं कर्तवे की बात करता हूं तब बैसर नागरीकों पर बोज बनाना नहीं चाहता हूं कर्तवे केंद्र सरकार के भी है कर्तवे केंद्र सरकार के है मुलाजिम के भी है कर्तवे राजय सरकारों के भी है राजय सरकार के है मुलाजिम के है कर्तवे हर्थानिय स्वरायत संस्ता के है चाहे पंचायत हो नगरपाली का हो मानगरपाली का हो तैसिल हो जिला हो हर किसी के कर लेकिन साथ साथ 140 करोर देश्वास्यों की कर्तव्य अगर हम सब मिल करके अपने कर्तव्यों का निर्वा करेंगे तो हम अपने आप औरों के अधिकारों की रक्षा करने के लिए निवित बनेंगे और जब कर्तव्य का पालन होता है तब अधिकारों की रक्षा निहीत होती है उसके लिए कोई अलग से प्रयास करने की जुरूत नहीं पढ़ जाती है